नमस्कार, सभी आंगनबाड़ी सेविका के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, क्योंकि आप लोग को जो है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत आप लोग को जो है टोटल ग्यारह हजार यानी कि जो है आप लोग जैसे फॉर्म भरते हैं तो वो यूजर आईडी और पासवर्ड जो है सभी सेविका को जो है दे दी गई है। उसमें जो है किस तरह से जो है आप लोग फॉर्म भरेंगे इसके बारे में हम लोग आज जानेंगे, क्योंकि उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगी और कैसे आप लोग फॉर्म भरेंगे, इस सभी के बारे में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। बाद बाकी आप लोग को जो है पहला अगर लड़की होती है या लड़का होता है तब भी आप लोग को पाँच हजार मिलेगा, और सेकेंड में अगर लड़की हो जाती है तो आप लोग को जो है छह हजार मिलेगी। इस तरह से जो है टोटल आप लोग को जो है ग्यारह हजार रुपया जो है लाभार्थी को सभी आंगनबाड़ी सेविका को देना है। तो चलिए हम लोग किस तरह से जो है फॉर्म भरेंगे, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, P M M V Y dot N I C dot in पे जाके हम लोग देखेंगे और आसानी से जो है आप लोग फॉर्म भर सकेंगे। अगर नहीं समझेंगे या किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होगी तो जरूर अपने anganwadi help line पे comment कीजिए, अधिक से अधिक जानकारी आप लोग को मिलती रहेगी इसी तरह से। तो चलिए हम लोग जानते हैं।
तो आइए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि आपके फ़ोन में ज़रूर आप लोग को क्रोम होगा या गूगल होगा, ये दोनों में से किसी पे क्लिक करके आप लोग आसानी से जो है खोल सकते हैं वेबसाइट को। जैसे कि यहाँ पे देखिए हम लोग गूगल पे क्लिक करते हैं, जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज खुलती है और खुलने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे सर्च ऑप्शन है, यहाँ पे हम लोग क्लिक कर लेते हैं। जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद हम लोग जो है P M M V Y N I C dot in इस तरह से जो है हम लोग लिखेंगे। जैसे ही लिखेंगे तो इस तरह से पेज खुलेगी। खुलने के बाद अब आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे आप लोग देखिए कि ये मेन वेबसाइट आप लोग को दिया गया है। यहाँ पे आप लोग लोगो भी देख सकते हैं, इस तरह से जो है लोगो दिया गया है, यानी कि P M M V Y dot N I C dot in इस तरह से दिख रही है। यहाँ पे भी क्लिक करेंगे तो आप लोग जा सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग यहाँ से डायरेक्ट लॉगिन पे जाते हैं तो आप लोग को डायरेक्ट लॉगिन पे भेज दी जाएगी। तो आप लोग को इस तरह से खुलती है, तो यहाँ से ये इसमें जाएंगे तो थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है, या डायरेक्ट आप लोग लॉगिन करेंगे तो आप लोग डायरेक्ट लॉगिन पे चले जाएंगे। तो लॉगिन पे क्लिक जैसे ही करेंगे तो देखिए कि इस तरह से जो है आप लोग को खुल के आ जाएगी। उसमें क्या होता है, जैसे कि हम लोग यहाँ पे बैक होते हैं, ठीक है, बैक होने के बाद यहाँ पे हम लोग देखते हैं, अगर ये प्रोसेस से हम लोग जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो इस तरह से पेज खुलेगी। खुलने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि लॉगिन के लिए दिया गया है, ये लॉगिन पर भी क्लिक करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को इस तरह इस तरह से जो है प्रोसेस में आना होगा आपको। इसीलिए अगर आप लोग को डायरेक्ट लॉगिन मिल जाता है तो आप लोग लॉगिन पे क्लिक करके इस तरह से जो है यहाँ पे आ सकते हैं। उसके बाद क्या होगा कि आप लोग को विभाग से ज़रूर मिला होगा ईमेल आईडी और पासवर्ड, और ये कैप्चर आप लोग को हमेशा चेंज होती रहती है, यही कैप्चर हम लोग को यहाँ डालनी है और उसके बाद लॉगिन कर देनी है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे जो है विभाग से जो आईडी मिला है वो हम लोग दर्ज कर लेते हैं।
तो जैसे कि हमने यहाँ पे जो है जीमेल और पासवर्ड और ये कैप्चर डाले हैं और यहाँ से हम लोग क्या करते हैं कि लॉगिन करते हैं। जैसे ही लॉगिन करेंगे तो जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो ये आप लोग को आसानी से जो है लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि देखिए कि ये लॉगिन हो गई। होने के बाद अब आप लोग को क्या करनी है, सबसे पहले आप लोग ध्यान दीजिए। तो जैसे कि आप लोग को खुल गई, खुलने के बाद अब आप लोग को क्या करनी है, अगर आप लोग हिंदी में चाहते हैं तो हिंदी में भी कर सकते हैं, अगर इंग्लिश में चाहते हैं तो इंग्लिश में भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे सेलेक्ट लैंग्वेज, आप लोग को जो है कौन सा लैंग्वेज में जो है फॉर्म भरनी है। अगर इंग्लिश में चाहते हैं तो आप लोग को इंग्लिश पे क्लिक करना होगा, अगर हिंदी पे चाहते हैं तो हिंदी पे क्लिक करेंगे। जैसे कि देखिए कि अभी हमने जो है इंग्लिश पे क्लिक किए हुए हैं, इसीलिए आप लोग को यहाँ पे इंग्लिश दिख रही होगी। जैसे कि हम लोग हिंदी पे जैसे टिप क्लिक करेंगे तो ये जो है आप लोग देखेंगे सभी जो है हिंदी हो जाएगी, यानी कि यहाँ पे। उसके बाद आप लोग समझ गए होंगे कि किस तरह से जो है हम लोग को लैंग्वेज चेंज करनी है। यहाँ से आप लोग लैंग्वेज चेंज करेंगे। उसके बाद तो आप लोग आसानी से जो है यहाँ पे क्लिक करके अपना पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। पासवर्ड चेंज करने के लिए इस पे क्लिक करना होगा ये लोगों पर, ठीक है। जैसे ही करेंगे उसके बाद यहाँ पे जो है चेंज पासवर्ड, इस चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो आप लोग जो है न्यू पासवर्ड डाल के और यहाँ पे सबमिट मारेंगे तो आप लोग को आसानी से जो है चेंज हो जाएगी। जैसे कि देखिए हम लोग चेंज पे क्लिक करते हैं, जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह से पेज खुलेगी और यहाँ पे आप लोग देखेंगे चेंज पासवर्ड। सबसे पहले देखिए कि मोबाइल नंबर डालनी है, उसके बाद मोबाइल नंबर जैसे ही डालेंगे उसके बाद आप लोग के आपके मोबाइल पे जो है ओटीपी जाएगी। ओटीपी जाने के बाद ओटीपी ओटीपी पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप लोग को एमपिन यानी कि जो है चेंज करेंगे वो पासवर्ड आप लोग को दिया जाएगा। उसके बाद वेरीफाई मारेंगे तो आप लोग को आसानी से जो है एमपिन भी चेंज हो जाएगी। तो आप लोग इस तरह से जो है समझ गए होंगे कि किस तरह से जो है लैंग्वेज चेंज करनी है और अगर आप लोग एम पिन चेंज करना चाहते हैं यानी कि पिन चेंज करना चाहते हैं तो किस तरह से जो है आप लोग चेंज करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखेंगे, उसके बाद हम लोग यहाँ से बैक होते हैं। बैक होने के बाद अब हम लोग फॉर्म के बारे में जानेंगे। यहाँ से हम लोग एक बार बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद यहाँ पे देखिए कि आप लोग को जो है थ्री लाइनिंग दिया गया है, एक दो थ्री, वन टू थ्री, इस तरह से जो है आप लोग को लाइनिंग दिया गया है। इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग को एक फाइल खुल के आएगी ब्लू कलर का और यहाँ पे आप लोग देखेंगे डाटा एंट्री, ठीक है। ये डाटा एंट्री पे आप लोग को क्लिक करनी होगी। आप जैसे ही डाटा एंट्री पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से जो है आप लोग देखेंगे कि बेनिफिशरी जो है रजिस्ट्रेशन के लिए आप लोग को यहाँ पे दिया गया है। आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से जो है पेज खुलेगी। खुलने के बाद अब आप लोग को क्या करनी है, यहाँ पे सबसे पहले देखिए कि लाभार्थी लाभार्थी पंजीकरण का इस तरह से जो है दिया गया है और यहाँ पे आप लोग जो भी प्रोफाइल यानी कि जो है व्यक्तिगत प्रोफाइल होंगे उसको आप लोग अप, अप, अपडेट करेंगे। अपडेट करने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आप लोग देख रहे होंगे। तो आइए हम लोग एक एक ऑप्शन जो है जानते हैं। सबसे पहले आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो है लाभार्थी जो है केंद्र सरकार या राज्य सरकार या किसी भी प्रकार का कर्मचारी तो है या नहीं, यही आप लोग को पूछा जा रहा है। अगर है तो हाँ करेंगे, अगर नहीं है तो आप लोग डायरेक्ट नहीं पे रखेंगे, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे जो है आवेदन के लिए, यानी कि आप लोग जब आवेदन करेंगे तो किसके लिए करेंगे, पहला बच्चा के लिए या दूसरा बच्चा के लिए। अगर पहला बच्चा के लिए क्लिक करेंगे तो पहला डायरेक्ट आप लोग को ऑप्शन में रहेगा, अगर दूसरा रहेगा तो दूसरा पे क्लिक करके आप लोग इस तरह से जो है आप लोग को यहाँ पे देख रहे होंगे बालिका या जीवित बच्चे की संख्या यहाँ पे आप लोग को क्लिक करनी है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अगर जीवित बच्चा रहेगा तो आप लोग एक दो थ्री इस तरह से जो है आप लोग क्लिक करके आप लोग रखेंगे। उसके बाद आप लोग आगे देखेंगे तो क्या भारती के पास आधार कार्ड है, तो आप लोग को डायरेक्ट हाँ, क्योंकि सभी के पास आधार कार्ड रहता है, हाँ करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है आधार कार्ड में जो नाम होगा वो नाम आप लोग को दर्ज करनी है। उसके बाद यहाँ पे जो है आप लोग देख रहे हैं आधार में नाम और खातेदारी का नाम समान होना चाहिए, तो आप लोग को डायरेक्ट पैसा जो है आधार कार्ड से ही जाएगा। तो आप लोग को क्या करना होगा कि यहाँ पे आधार नंबर दर्ज करनी होगी। उसके बाद आप लोग देखेंगे तो उनका जो है जन्म तिथि आप लोग दर्ज करेंगे और जैसे ही जन्म तिथि दर्ज करेंगे तो आप लोग को जो है उम्र यहाँ पे जो है शो कर दी जाएगी। उसके बाद श्रेणी यानी कि जो है कैटेगरी, यहाँ पे क्लिक करेंगे, कौन सा कैटेगरी से आती है वो आप लोग को चूज करनी है और आप लोग को जो है सबमिट इस तरह से कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो मोबाइल नंबर है, आप लोग को जो है मोबाइल नंबर दर्ज करनी है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, यानी कि आप लोग देखिए कि जो भी दस्तावेज रहेंगे उसके लिए आगे आप लोग का प्रोसेस है। सबसे पहले देखिए कि दस्तावेज में आप लोग को क्या-क्या होना चाहिए। आप लोग देखिए कि इस तरह से जो भी दस्तावेज है वो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोग को दिया गया है। लेकिन नॉर्मली आप लोग देखेंगे तो सभी आंगनबाड़ी सेविका देखेंगे तो सभी लाभार्थी के पास आप लोग देखे थे कि आप लोग को जो है ई श्रम कार्ड बनवाया गया था, तो वो आप लोग जरूर ले। आप लोग को सबसे सभी यानी कि जो है जो भी डेटाबेस है, आप लोग को जो भी डॉक्यूमेंट है उससे बेहतर है आप लोग को जो है यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे ई श्रम कार्ड ये ले लेंगे। ये ई श्रम कार्ड पे आप लोग क्लिक करके और यहाँ पे जो है वो पहचान संख्या यानी कि ई श्रम कार्ड संख्या होता है वो आप लोग दर्ज करेंगे, ठीक है। उसके बाद वही आप लोग जो है यहाँ पे अपलोड कर देंगे। इस पे इस पे क्लिक करके यहाँ पे आप लोग अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे कि अगर फ़ोन से खींचे हुए होंगे तो फ़ोन पे क्लिक करके यानी कि जो है कैमरा पे क्लिक करके, और अगर फ़ोन से खींचे हुए होंगे तो आप लोग कैमरा पे क्लिक करके आप लोग आसानी से जो है इस पे डॉक्यूमेंट पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग देखेंगे महत्वपूर्ण तिथियां, यानी कि जो है एमपीसी कार्ड विवरण, ठीक है। तो ये सबसे बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। एमसीपी कार्ड ये क्या होता है, सबसे पहले आप लोग ध्यान दीजिए कि आप लोग जरूर जैसे कि जो भी बच्चा जन्म लेता है या गर्भवती होती है महिला, तो उनको जो है एक कार्ड बनती है जिसपे जो है जो भी सुई सुई दिया जाता है उस पर लिखा जाता है, ठीक है। तो उसी में जो है एक आईडी रहती है, वो आईडी का विवरण आप लोग को यहाँ पे दर्ज करनी है। उसके बाद यहाँ पे जो है जब पंजीकरण हुई थी वो डेट का डेट डालनी है। उसके बाद अंतिम महामारी कब रुकी थी वो आप लोग को जो है डेट दर्ज करनी है। उसके बाद यहाँ पे प्रसव पूर्व जांच आप लोग किस जो प्रसव हुआ था उसके पूर्व जांच कब हुई थी उसका तिथि आप लोग दर्ज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे क्या बच्चा पैदा हुआ, उसके बाद हाँ या नहीं में आप लोग को जवाब देनी है। उसके बाद यहाँ पे जो है आप लोग देखेंगे बच्चा के जन्म के वास्तविक तिथि, जब बच्चा जन्म ले लेती है तो आप लोग वहाँ पे उनका जो है जन्म तिथि दर्ज करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे वर्तमान पता है, यानी कि जो है आंगनबाड़ी सेविका यहाँ पे ध्यान दें कि वो वर्तमान पता आप लोग दर्ज करेंगे। सबसे पहले देखिए कि अगर ग्रामीण है तो ग्रामीण पे क्लिक करेंगे, शहरी है तो शहरी पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो भी पता है वो पता दर्ज करेंगे। उसके बाद राज्य बिहार आप लोग को डायरेक्ट आ जाएगी, जिला वैशाली आ जाएगी, ब्लॉक जो ब्लॉक से होंगे वो दर्ज आ जाएगी। उसके बाद गांव, जो गांव से होंगे वो गांव आप लोग यहाँ पे दर्ज करेंगे और पिन कोड यहाँ पे दर्ज करेंगे। और यहाँ पे जो है जो भी फील्ड कार्यकर्ता है उनका जो है आईडी शो कर दी जाएगी। उसके बाद आप लोग को कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट यहाँ पे सबमिट मार देनी है, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट जो है आप लोग को सक्सेसफुल ले लेगी। बाद बाकी आप लोग को जो है इससे आगे जो भी न्यूज़ आती है, जो भी काम आती है तो आप लोग को ज़रूर बताएंगे, क्योंकि हमने जो है अभी फॉर्म यानी कि हमको आईडी मिला है, लेकिन यहाँ पे जो है हमें एक भी फॉर्म नहीं मिला है जो हम भर के आप लोग को दिखाते। लेकिन जो भी आप लोग को बताए हैं वो सही है और आप लोग आसानी से जो है इस प्रक्रिया से जाएंगे तो आप लोग आसानी से जो है जो भी फॉर्म है, जो भी डिटेल्स है आप लोग भर सकते हैं। तो इस तरह का वीडियो था। बाद बाकी ये वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर comment कीजिए और किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होगी तो ज़रूर अपने anganwadi helpline पर comment कीजिए। अधिक से अधिक जानकारी आप लोग को इसी तरह से मिलते रहेगी। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।